अग्रेसिव बिहेवियर के बारे में बताएंगे आपको कि बच्चों के हिंसक या अग्रेसिव बिहेवियर के पीछे क्या कारण हो सकते हैं बच्चों के हिंसक विवार के लक्षन क्या है? हिंसक विवार को कैसे रोका जा सकता है? तो आईए अस वीडियो की तरह पिछले काफी समय से देश में करी सारी ऐसी हिंसक घटनाए हो रही हैं जिसमें नावालिक बच्चे भी शामिल है आपको हाल ही का लखनव वाला केस तो याधी होगा कि कैसे एक 16 साल के बच्चे ने अपनी ही मा को गोली मार दी जानकारी के मुताबिक लड़के को उसकी मा ने पपजी गेम खेलने से रोका करती थी तो उसने गुस्से में आकर पिता की लाइसेंसी बंदूग से मा को सोते समय गोली मार दी और शव को दो दिन तक घर में भी छुपा कर रखा बेटे की इस करतूत पर लड़के के पिता ने कहा कि उन्हें पहले से ही आभास हो चुका था कि उनके बेटे की हरकते ठीक नहीं है और वो पहले से ही काफी गुस्सेल सवभाव का था जिस सुम्र के बच्चों को भगवान का रूप माना जाता है वह एहवान और कातिल तक बनते जा रही है तो इन सब के बीच एक्सपर्ट्स का इस घटना पर कहना है कि आजकल के गेम्स काफी आकरमकता वाले होते हैं जो भी बच्चा इसे खेलता है वो रियालिटी और वर्च्वल दुनिया के बीच फरक नहीं कर पाता है और खुद को उस वर्च्वल दुनिया का हिस्सा माल लेता है इस तरह की आप राधिक मान सकता किसी बच्चे में कैसे विक्सित हो सकती है या निशित ही रूप से गंभीर और चिंता जनक बात है या कोई अकेली घटना भी नहीं है कई अन्य देशों की रिपोर्ट उठा कर देख लीजी तो इस तरह के दरजन भर से अधिक मामले देख तो कई देशियों ने बैंतर कर दिया सारा ठीकरा इनी पर क्यों फोन ना इन सब के लिए पैरेंट्स का बिहेवियर खान पान बच्चों के लाइफ स्चाइल और उनके दोस्त भी जिम्मेदार होते हैं वहीं इंटरनेट मोबाईल में इसी तरह के और भी कई गेंज है जिन दोका हिंसक वीवार के कई कारण हो सकते हैं और फ्युचर में इसके कई गंभीर पहिनाम भी देखने को मिल सकते हैं यह यहां विच्छे슬 ना की और इसमिम्मेदार को नौतिस करने के बाद अगर उस पध्यान नहीं दिया जाए तो उसे गंभीर परिणाम हो सकते हैं बच्चों की उम्र के आधार पर उनका हिंसक विवार किसी को माणने चिलनाने बात-बात पर गुस्सा होने आप्राधिक हरकत करना भी हो सकता है बच्चों के सामने आने वाले कुछ कारक उनके हिंसक विवार को और भी अधिक बढ़ा सकते हैं एक्सपर्ट्स योतावनी देते हैं कि किसी भी उम्र में बच्चों को हिंसक विवार को अंदेखा नहीं करना चाहिए बच्चों में हिंसक विवार के ये संकेत नजर आ सकते हैं जैसे बार-बार गुस्सा दिखाना, समझाने पर भी गुस्सा करना कोई भी बात समझाने पर चीजों को फेकना, माबाप को ही मारने दोड़ना, लोगों के बारे में गलत बोलना, गलत भाशा का प्रेयोक करना, गलत आदतों में पढ़ना, भाई भेन के लिए प्यार न रखना, लड़ाकों स्वभाव का होना, हमेशा उदास रहना, सम्वेंद आदतों के कारण, हिंसक करीके से ववार करने वाले बच्चे में कोई न कोई ऐसा कारण नजर आता है, जो उनके इस ववेवार को और अधिक बढ़ाता है, उनके इस आगरमक वहवार के यह कारण हो सकते हैं, गलत वहवार, फिजिकल और सेक्ष जेजset, धरेलू बातवरन ना मिलना मातापिता बच्चों की अच्छी तरह से देखभाल ना किये जाना जिससे बच्चों को घरेलू वातवरण नहीं मिलता है और वह हिंसक हो जाते हैं emotional trauma या stress कई बार किसी दर्दना घटना होने पर या फिर stress के कारण लगतार तनाव हो जाना जिससे बच्चों का वेवार हिंसक होने लगता है बच्चों को धंकाना अगर बच्चों को किसी प्रकार की धंकी दी जाए तो उनका वेवार आकर्मक हो सकता है फैमिली प्रॉब्लम अगर किसी की फैमिली में पहले से ही हिंसा होती आई है तो बच्चों पर उसका गलत असर पड़ता है आगे चल कर वो भी हिंसा प्रवती के हो जाते हैं नशीली चीजों का सेवन करना शराप और अन्य गलत चीजों के सेवन से बच्चों में आक्रमक्ता बढ़ सकती है एक्सपर्ट का माना है कि शूटिंग वीडियो गेम से बच्चों के दिमाग पर काफी गलत असर होता है मांसित स्थिति कई मामलों में बच्चों में bipolar disorder, anxiety, depression के मामले भी देखे जाते हैं या कुछ ऐसी मांसित स्वाक्त स्थितियां हैं जो हिंसक और आतर्मक वैवार को बढ़ा सकती हैं बच्चों में विक्सित होती आप्राधिक प्रवती मोबाई गेंस विशेशकर पबजी की लत ने बच्चों के सभाव को अप्राधिक और गुसेल बना दिया है वैश्विक्स पर इस गेंड के कारण जानलेवा प्रविती के कई मामले देखने को मिले हैं तो वहीं बात करें साल 2022 की तो पबजी की लत वाले एक बच्चे ने अपनी मा सही तीन भाई बहनों की हत्या कर दी थी वाशिंटन में भी इसी तरह के मामले देखे गए हैं भारत के मामले में बात करें तो ऐसे मामले अक्सर रिपोर्ट किये जा रहे हैं सितंबर 2019 में करनाटक में 21 साल के नव यूवक ने अपने पिता की हत्या सिर्फ इसले कर दी क्योंकि उन्होंने पबजी खेलते समय मोबाईल छीन लिया था जुलाई 2021 में इसी तरह बंगाल में मोबाईल गेम को लेकर हुई बहस में यूवक ने अपने भाई की ही हत्या कर दी थी ऐसे कई सारे मामले हैं जो इस बात की तरफ इशारा करते हैं कि बच्चों में मोबाईल फोन्स की बढ़ती स्वहज उपलबधता और आक्रमक गेम्स की लत काफी गंभी रूप लेती जा रही है बच्चे मोबाईल से जितनी दूर रहे उतना बहतर है मोबाईल फोन्स से बच्चों की बढ़ती दोस्ती को स्वास्त विशेश उग्य बेहत अस्वस्तकार मानते हैं यह न सिर्फ बच्चों के मांसिक स्वास्त के लिए नुकसान दायक आदत है साथ ही से शारेरिक समस्याओं का खत्रा भी काफी बढ़ जाता है बढ़ती शारेरिक स्वास्त की समस्याओं बच्चों के मोबाईल फोन्स पर अधिक समय बिताने की आदत को स्वास्त विशेश उग्य कई प्रकार से हानिकारक मानते हैं मुबाइल फोन पर बहुत अधिक समय बिताने के कारण बच्चों में शारेरिक निश्कर्यता बढ़ती जाती है जो मोटापा और अन्य आंत्रिक स्वास्ते जटिलताओं के जोखिम को बढ़ाती है इसके अलावा American Medical Association Journal के अनुसार मुबाइल के अधिक इस्तमाल से मस्तिक्ष और शरीर के अन्य भागों पर गंभीर प्रभाव पढ़ सकता है मुबाइल फोन्स के इलत को अध्यनों में विशेश्ग्य, कैंसर, मस्तिक्ष पर नाकरात्मक प्रभाव, क्यूमर जैसे समस्याओं को बढ़ावा देने वाले मानते हैं इन सब के अलावा मुबाइल पर जाद समय बिताने वाले बच्चों में नीन की कमी और नीन की गुडवत्ता में गिरावट जैसे दिक्कते अधिक देखने को मिली है शोदिस से पता चलता है कि सैलफोन की नीली रोशनी के उत्पादन में बाधा डालती है मेलाटोनीन वह हार्मोन है जो नीन जांगने के चक्र को नियंत्रित करता है जब यह हार्मोन असंतुलित हो जाता है तो उसके कारण नीन संबंधित विकारों की शिकायद बढ़ जाती है नीन की कमी को अध्यनों में कई प्रकार के कम भीरो रोकों का कारक माना जाता है अगर बच्चा हिंसक विवार करे तो क्या करे रिसर्च से पता चलता है कि अगर काराल को खतम कर दिया जाये तो उनके हिंसक विवार को काफी कम या फिर खतम किया जा सकता है एक्सपर्ट का मानना है कि हिंसा से ही हिंसा होती है इसलिए बच्चों को हिंसक चीजों, टेलिफोन शोस, आदी से दूर रखना चाहिए जब भी माता-पिता या अन्न घर के सदत से देखे कि उनका बच्चा या फिर भाई-भैं हिंसक विवार कर रहे हैं तो उसे तुरंद किसी mental health experts के पास ले जाना चाहिए किसी professional doctor द्वारा दिखाना चाहिए इलाज उसके विवार को दूर करने में मदद कर सकता है बच्चो को mental health experts स्वारा गुष्ये पर कंट्रोल करना मन की बातों को बताना संघर्ष करना नेगेटिव बातों को दूर करना पॉजिटिव बातों को सोचना आदी के बारे में बताया जा सकता है इसके अलावा आप और तरीकों से भी हिंसक विवार को कम करने में मदद कर सकते हैं जैसे घरेलू माहोल बनाना बच्चो के मन की बात को जानना बच्चो से बात करना और उन्हें समझना बच्चो की परेशानियों को अंधिखा न करना बच्चो के मोबाईल और टैबलेट की जाँच करते रहना ताकरतिक जगहों पर घुमाने ले जाना अच्छी चीज़े दिखाने के लिए मोटिवेट करना बुक्स पढ़ने की यादत डालना गलती होने पर अग्रेसिव न होना तो आखिर में हम यही बोलेंगे कि बच्चो को बच्चा ही रहने दे समय से पहले न तो उन्हें बड़ा बनाने की कोशिश करे नहीं मोबाईल थमा कर अपनी जिम्मदारी से बच्चे बच्चपन अमुल्ले और जीवन का अधार है जैसा अधार होगा भविश्य की बिल्डिंग भी वैसे ही खड़ी होगी बागी आप देखते रही है दन्यूज स्प्रिन आपको यह वीडियो कैसे लगी हमें कॉमेंट करके ज़रू बताइए साथ ही आगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर इस वीडियो को लाइक और शेयर करना न भूले